नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar study based education. तो चलिए इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022, यानी कि हम इसे बोल सकते हैं इंटरनेशनल Intellectual Property Index 2022 का। ठीक है, तो इसके बारे में पढ़ते हैं। तो चलिए इसको जानने से पहले मैं आपके सामने एक क्वेश्चन दिखाता हूँ, इसका आंसर आपको लेक्चर के अंत में देना है। तो intellectual, international Intellectual Property Index 2022 में भारत की रैंकिंग क्या है? चालीसवें नंबर पर है, तिरालीसवें, पैंतालीसवें या बयालीसवें नंबर पर। तो इसका आंसर आपको लेक्चर के अंत में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे हम। सबसे पहले यहाँ पे हम बात करते हैं इस इंडेक्स की अगर बात करें तो फरवरी 2022 में इसे जारी किया गया है यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इसके द्वारा जारी किया गया है, ये आपको याद रखना है। और इसका नाम है बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022, इसको जारी किया गया है। और 2021 में भी इसको जारी किया गया था, जिसमें टोटल देशों की संख्या थी तिरपन। तिरपन में से भारत का जो स्थान था चालीसवां स्थान था। और अभी 2022 की बात करें तो देश की संख्या भी बढ़कर यहाँ पे 55 हो गई और भारत की जो रैंकिंग है यहाँ पे घटी हुई है, कैसे, तिरालीसवें नंबर पर पहुँच गई है। ठीक है, तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक की बात करें तो इसको जारी किसके द्वारा किया जाता है वो अभी हमने देखे हैं, यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स। इसके बारे में हम लास्ट में देखेंगे क्या है। और यहाँ पे अगर देखें तो वैश्विक नवाचार नीति केंद्र, जिसे हम बोलते हैं ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर, इसके अंतर्गत यानी कि यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अंतर्गत ये जो है ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर है, इसके द्वारा जारी किया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 का भी जारी किया गया है। और इस सूचकांक में सभी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा अधिकार शामिल होते हैं। अब बौद्धिक संपदा अधिकार क्या होते हैं वो हम अभी बाद में देखेंगे। बौद्धिक संपदा सूचकांक वैश्विक जो अर्थव्यवस्थाएं होती है, जो इकोनॉमी होती है, उसमें पेटेंट, कॉपीराइट जो नीति होती है उसको लेकर, बौद्धिक संपदा जो परिसंपत्ति होती है इसके व्यवसायीकरण एवं अंतर्राष्ट्रीय संधियों के अनुसमर्थन पर बौद्धिक संपदा अधिकारों का मूल्यांकन करता है। इसके अलावा हम टॉप फाइव कंट्री की अगर बात करें जो कि सूचकांक में सबसे पहले नंबर पर है, तो सबसे पहले नंबर पर अमेरिका है और दूसरे नंबर पर यूनाइटेड किंगडम है, यूके जिसे हम बोलते हैं, तीसरे नंबर पर जर्मनी है, चौथे नंबर पर स्वीडन है और पांचवें नंबर पर क्या है, फ्रांस है। ये टॉप फाइव कंट्री है जिन्होंने सबसे आगे यहाँ पे देखने को मिलता है। पचपन देशों में सबसे पांचवें नंबर पर ये देखने को मिलती है। अब 2021 के स्कोर देखने को मिल रहा है और 2022 का, दोनों में आप कंपैरिजन कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं अमेरिका ने ये स्कोर अभी हम देखेंगे, स्कोर यहाँ पे 2021 में क्या देखने को मिला था, पंचानवे दशमलव तीन एक प्रतिशत, परंतु यहाँ पे बढ़ा हुआ नजर आ रहा। तो देखिए यहाँ पे जो है, यहाँ पे भी बढ़ा हुआ नजर आ रहा है, यहाँ भी देख सकते हैं बढ़ा हुआ, और ये देखिए यहाँ पे भी बढ़ा हुआ है, इसमें भी बढ़ा हुआ। तो आप देख सकते हैं सभी अर्थव्यवस्था जो टॉप फाइव है उनमें स्कोर में भी वृद्धि हुई है, इसलिए वो रैंकिंग में देखिए यहाँ पे सबसे फर्स्ट नंबर पर है। अब लास्ट फाइव कंट्री की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे लास्ट में आपको देखने मिलेगा पचपनवे नंबर पर, यानी फिफ्टी फाइव नंबर पर वेनेजुएला है पचपनवे नंबर पर, और यहाँ इसके स्कोर भी आप देख सकते हैं सात दशमलव चार दो प्रतिशत है। फिर उसके बाद जो है धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे, जैसे नाइजीरिया है, मिस्र है, यूक्रेन है, इंडोनेशिया, ये देखने को मिलेगा चौवनवे, तिरपनवे नंबर पर, बावनवे नंबर पर और इक्यावनवे नंबर पर। इनका स्कोर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं।
अब स्कोर की अगर बात करें तो टोटल 55 अर्थव्यवस्था थी, यानी 55 इकोनॉमी देखने मिलती है, तो उनमें से कुल मिलाकर 45 ने अपने स्कोर में वृद्धि दर्ज की है। मतलब हम देख सकते हैं 10 जो इकोनॉमी है उनमें किसी भी प्रकार की वृद्धि देखने को नहीं मिली है। और, और सबसे अधिक वृद्धि किसमें देखने को मिली है, तो सबसे अधिक वृद्धि आपको देखने को मिली गई यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात बोल सकते हैं, एक दूसरा है नाइजीरिया और तीसरा है पेरू। ठीक है, तो ये तीनों जो अर्थव्यवस्था है, इकोनॉमी है, इन्होंने सबसे अधिक यहाँ पर वृद्धि दर्ज की है टोटल 45 में से। ठीक है, इसके अलावा 2012 की अगर बात करें तो इस सूचकांक की शुरुआत से जो है 2012 में इसकी शुरुआत हुई है और इसमें अभी तक सम्मिलित अर्थव्यवस्थाओं के स्कोर में टोटल मिलाकर 1.5 यानी डेढ़ प्रतिशत की वृद्धि हुई है। वैश्विक जो है बौद्धिक संपदा सूचकांक में कुल मिलाकर 23 जो अर्थव्यवस्था है उन्होंने 70% से अधिक का स्कोर हासिल किया है। इसके अलावा कुल 31 अर्थव्यवस्थाओं ने 50% से अधिक स्कोर हासिल किया है। इसके साथ ही हम देखें 2021 में नकली उत्पाद का मूल्य 500 अरब डॉलर के करीब रहा, जो कि कुल वैश्विक अर्थव्यवस्था, वैश्विक व्यापार का 25% था। फिर बात करते हैं देखिए कोविड नाइन्टीन जो महामारी है उसके दौरान कोविड वैक्सीन, चिकित्सा विज्ञान से संबंधित और उससे संबंधित जो भी टेक्नोलॉजी है उसमें सर्वाधिक उत्पाद यहाँ यानी जो प्रोडक्ट है वो देखने को मिले। अब बात कर लेते हैं बौद्धिक संपदा अधिकार क्या होते हैं, जैसे कि हमने पहले देखे थे। तो बौद्धिक संपदा अधिकार यहाँ पर देखने को मिलता है अर्थव्यवस्थाओं में रोजगार नवाचार को संरक्षण देना, औद्योगिक, वैज्ञानिक, साहित्य एवं कला के क्षेत्र में कोई व्यक्ति या पर्सन या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन के नवाचारों के संरक्षण हेतु ये काम करता है। किसी देश की सीमा के भीतर भीतर जो है यानी कि किसी देश की सीमा के अंदर मान्य निजी अधिकार इसके अंतर्गत देखने को मिलते हैं। अब इसके प्रकार कौन-कौन से होते हैं? बौद्धिक संपदा के प्रकार की बात करें तो ट्रेडमार्क देखने को मिलता है, कॉपीराइट, पेटेंट, औद्योगिक रचना। कुछ उदाहरण देख लेते हैं, जैसे किसी दवा की बात, किसी पुस्तक की बात करें, दवा कंपनी की बात करें, किसी औद्योगिक कंपनी के नवाचारों पर उनका संरक्षण, ये सभी इसके कुछ उदाहरण देखने को मिलते हैं। अब जिसके द्वारा इसको जारी किया गया है उसका नाम है यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स। तो यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के बारे में देख लेते हैं, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में देखने को मिली थी। ठीक है, और यहाँ देखिए वॉशिंगटन डीसी अमेरिका के अंतर्गत इसका हेडक्वार्टर है। दुनिया का सबसे बड़ा व्यापार संघ है ये, और 3 मिलियन से अधिक जो व्यवसाय है, बिजनेस है, उसके हितों का प्रतिनिधित्व ये करता है। तो ये तो बात हुई हमारी आ, किसकी, हमने यहाँ पे देखे हैं कुल मिलाकर inter, international intellectual property index. तो इस क्वेश्चन का आंसर भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर अभी देखने को मिलता, मिलता है आपको 43, यानी कि तिरालीसवें नंबर पर अभी वर्तमान में किसकी रैंकिंग है, भारत की 2022 में। और कुल मिलाकर कितनी कंट्री है, 55 देश यहाँ पे देखने को मिलते हैं 2022 में। तो ये तो था हमारा कंप्लीट मिलाकर यहाँ पे इंटेलेक्चुअल इंटरनेशनल जो Intellectual Property Index है 2022 का, इसको हमने देखे हैं। I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा। लेक्चर को पूरा देखने के लिए आप जो है आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। ठीक है, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।